दोस्तों पेटीएम ने तीन खास ऑफर दिया है सभी केवाईसी मिनी केवाईसी यूजर के लिए। आपको इस ऑफर के दौरान मिनिमम से मिनिमम 125 का फायदा हो जाएगा, मैक्सिमम फायदा होगा तो ढाई सौ रुपए का फायदा होगा। पहला जो ऑफर है Recharge Offer है, दूसरा Send Money Offer है और तीसरा पोस्टपेड यूजर के लिए ऑफर है, उससे आपको ज्यादा से ज्यादा सौ रुपए का फायदा हो जाएगा। तो मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त पार्थ, आप देख रहे हैं Tech2.O, ऑफर जानते और आगे बढ़ते। तो चलो पेटीएम आपको आपके सामने ओपन करते और एक एक करके सभी ऑफर आपको दिखा देते। तो इस प्रकार से पेटीएम आपको ओपन कर लेना है और किधर जाना है वो तो आपको पता ही होगा। तो नीचे जाके स्क्रॉल करके आ जाना है। और एक चीज आपको कहना चाहेंगे, लाइक कीजिएगा, वीडियो को लाइक करने से मोटिवेशन बढ़ता है और इस प्रकार से रोजाना ऑफर रिलेटेड वीडियो आपको बनाने, आ, बना के देने में भी मजा आता है। तो चलिए अभी आ जाते हैं ऑफर सेक्शन के ऊपर और आपको दिखा देते हैं। और इस वीडियो को अपने दोस्त के साथ भी शेयर कर दीजिएगा, चैनल पे नए होंगे तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देखिए अभी आपको किधर जाना है, कैशबैक एंड ऑफर सेक्शन के ऊपर आ जाना है। कैशबैक ऑफर सेक्शन के ऊपर जब भी टैप करेंगे इधर आपको बहुत सारे ऑफर दिख जाएगा। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके आ जाइए। तो पहला जो ऑफर है आपको बता देते, पहला ऑफर आपको money transfer wallet bank offer के ऊपर दिख जाएगा। तो इसके ऊपर आपको टैप कर लेना है। जब भी टैप करेंगे सभी केवाईसी यूजर के लिए ये ऑफर दिख रहे हैं। मैं तीनों अकाउंट पे चेक किया, मेरे तीन केवाईसी अकाउंट है, सभी केवाईसी अकाउंट पे ये ऑफर मुझे मिल चुका है। देखिए Send Money Offer है, बैंक से सेंड करना पड़ेगा और एक मनी सेंड करने से आपको बीस रुपए का फायदा होगा। देखिए अभी गेट ट्वेंटी से लेकर हंड्रेड रुपीज तक कैशबैक मिल सकते हैं। अभी डिटेल्स चेक करेंगे, मोर डिटेल्स जब भी चेक करेंगे इसके अंदर आपको पता जरूर चल जाएगा। देखिए offer is applicable for selected customer only, selected customer बोला गया है, मगर ज्यादातर केवाईसी अकाउंट पे ये ऑफर दिख रहे हैं। ठीक है, तो देखिए user will receive a scratch card worth 20 से लेकर 100 रुपीज। पेटीएम फास्ट पॉइंट नहीं है, ये आपको फ्लैट कैशबैक देगा बीस रुपए मिनिमम और मैक्सिमम से मैक्सिमम आपको कितना देगा, सौ रुपए का कैशबैक देगा। देखिए आपको क्या करना है, आपको सिर्फ एक रुपए सेंड कर देना है किसी भी यूपीआई आईडी पे और आपको पेटीएम का यूपीआई हैंडल ही इस्तेमाल करना है। अलग कोई भी यूपीआई हैंडल से नहीं करेंगे तो आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, तो पेटीएम यूपीआई हैंडल से ही आपको इसको भेजना है। ठीक है, तो आपके सामने एक करके भी दिखा देते हैं, आ जाइए। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, सेंड नाउ करते हैं। सेंड नाउ करने के बाद किसी भी एक यूपीआई हैंडल के ऊपर सेंड कर देते हैं, आ जाइए। ब्लैक दिखेगा आपको शायद, ठीक है। तो सेंड करने के बाद कैशबैक दिखाते हैं। और देखिए मुझे दो स्क्रैच कार्ड मिल चुका है। पहला वाला जो स्क्रैच कार्ड है एक बार स्क्रैच करके देख लेते हैं। देखिए पहला वाला स्क्रैच कार्ड पे झंडू का 200 का डिस्काउंट वाउचर है। दूसरा वाला स्क्रैच कार्ड क्या है एक बार देख लेते हैं। देखिए दूसरा वाला स्क्रैच कार्ड पे मुझे पेटीएम फास्ट पॉइंट मिला है। तो ये वाला नहीं, और एक बार करना पड़ेगा। ठीक है, तो और एक बार करते हैं और दिखा देते हैं।
देखिए मुझे फिर से कैशबैक मिल चुका है, तीनों कैश स्क्रैच कार्ड है इधर। पहला जो स्क्रैच कार्ड है स्क्रैच करते और देखिए वही झांडू वाला, ठीक है, नहीं ये अलग है। तो अभी दूसरा जो स्क्रैच कार्ड है इसके ऊपर भी जाते हैं, देखिए इधर you own Rummy time discount और लास्ट वाला स्क्रैच कार्ड पे क्या मिला है देखिए, ये देखिए लास्ट वाला स्क्रैच कार्ड पे मुझे बीस रुपये मिल चुका है। तो ये बीस रुपये अभी आपको किधर जाके चेक करना है, ऊपर देखिए कैशबैक ऑन है सात हज़ार एक सौ रुपये है। तो इधर से जाके जब भी चेक करेंगे देखिए आज देखिए बाईस जून है और बाईस जून मुझे बीस रुपये मिल चुका है। तो ये क्रेडिट हो गया है वॉलेट के ऊपर जाके। तो पहले का जो आपको Send Money करना है, दूसरा जो ऑफर होगा पहले वो हो जाएगा, स्क्रैच कार्ड मिल जाएगा, उसके बाद दो तीन बार करने के बाद आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी हम लोग किधर जाते हैं, अभी आपको जो Recharge Offer है वो भी चेक करा देते हैं। देखिए Recharge Offer इस प्रकार से ऊपर ही आपको एक दिख जाएगा, लॉक ऑफर है, तो ये भीतर भी आपको दिखेगा। Recharge and bill payment offer के ऊपर आ जाना है। Recharge and bill payment offer के ऊपर जब भी जाएंगे, इधर देखिए recharge any mobile number get up to सौ कैशबैक। तो इसके ऊपर जब भी टैप करेंगे इधर आपको पता चल जाएगा, देखिए आपको सौ रुपये का कैशबैक मिलेगा और मोर डिटेल्स के ऊपर जब भी जाएंगे इधर आपको बताया जाएगा अड़तालीस रुपये या उससे ज़्यादा का कुछ भी रिचार्ज करेंगे तो आपको ये कैशबैक दे दिया जाएगा, ठीक है। मिनिमम से मिनिमम आपको पाँच रुपये जरूर मिल जाता है, ठीक है। मुझे दो तीन बार पाँच रुपये मिल चुका है, तो मिनिमम से मिनिमम आपको पाँच रुपये मिल जाएगा। इसके मतलब क्या हुआ, आपको पहले बार के लिए बीस रुपये मिल गया, इससे पाँच रुपये मिनिमम पकड़ के चलिएगा तो ठीक है। रिचार्ज कर लीजिएगा किसी भी एक नंबर पे और दूसरे का नंबर पे भी कर लीजिएगा तो आपको पाँच रुपये मिल जाएगा। अभी जो सबसे बढ़िया ऑफर दिया गया है इस रिचार्ज एंड पेमेंट सेक्शन पे ऊपर ही आपको दिख जाएगा आपके अकाउंट पे पोस्टपेड अगर एक्टिव है तो, ठीक है। देखिए नीचे using Paytm postpaid get up to दस हजार पेटीएम फास्ट पॉइंट। तो दस हजार पेटीएम फास्ट पॉइंट का कीमत कितना हुआ, दस हजार पेटीएम फास्ट पॉइंट का कीमत हुआ सौ रुपए। तो इसके मतलब मिनिमम सौ रुपए इधर से मिल जाएगा, बीस रुपए आपको मिल चुका है और पांच रुपए मिल चुका है। मैक्सिमम होगा तो आपको क्या होगा, उधर से आपको सौ रुपए मिल जाता था और इधर से सौ रुपए मिल गया, और उधर आपको जो Recharge Offer था, Recharge Offer पे आपको पच्चीस रुपए मिल जाएगा। तो, तो क्या होगा, ढाई सौ या उससे ज़्यादा का Recharge Offer मिल जाएगा, ठीक है। तो देखिए अभी पेटीएम फास्ट पॉइंट के ऊपर आ जाते हैं और आपको इधर दिखा देते हैं टर्म्स एंड कंडीशन क्या रखा गया है। मोर डिटेल्स के ऊपर जब भी जाएंगे इधर आपको बताया जाएगा, देखिए get to get this offer you must have Paytm postpaid account. तो पोस्टपेड अकाउंट को आपको पहले एक्टिव करना पड़ेगा। पेटीएम पोस्टपेड अकाउंट का एक्टिव करने के लिए आपके पास एक पैन कार्ड होना जरूरी है। PAN card credit limit check किया जाएगा, उसके बाद आपको पोस्टपेड का कुछ भी लिमिट दिया जाएगा, ठीक है। तो if you don't have active postpaid account you need to sign up, तो आपको साइन अप करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए इधर बताया गया this offer is applicable when you pay Using Paytm postpaid. Paytm postpaid से जब भी पेमेंट करेंगे तब भी ये ऑफर काउंट होगा। देखिए अभी जो फास्ट टर्म्स एंड कंडीशन दिया गया है, देखिए फ्लैट पाँच हजार पॉइंट्स ऑन फास्ट ट्रांजैक्शन। इसके मतलब क्या हुआ, पाँच हजार fast point Paytm fast point आपको पहले ट्रांजैक्शन पे ही मिल जाएगा। और पाँच हजार फास्ट पॉइंट का कीमत कितना होता है, पचास रुपए। अभी तो पचास रुपए का स्क्रैच कार्ड आपको पेटीएम फास्ट पॉइंट पे मिल रहा है, ठीक है। तो देखिए दूसरे वाला जब भी करेंगे किधर बताया गया, देखिए दूसरे और भी चार बार होगा। दूसरे चार बार पे क्या मिलेगा देखिए, then बारह सौ पचास करके आपको पॉइंट दिया जाएगा ईच फोर ट्रांजैक्शन पे, तो कुल मिला के दस हजार मिल जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, देखिए this offer valid on recharge, utility bill payments, DTH, data card. तो क्या होगा देखिए इधर मिनिमम से मिनिमम एक सौ अट्ठानवे रुपए का आपको रिचार्ज करना होगा या उससे ज्यादा का। जियो का रिचार्ज कर लीजिएगा, वोडाफोन का रिचार्ज कर लीजिएगा, किसी भी और का रिचार्ज कर लीजिएगा। क्या होगा देखिए 199 का रिचार्ज कर लीजिएगा और डीटीएच बिल पेमेंट कर दीजिएगा, खुद का डीटीएच भी होता है और किसी भी लोगों का डीटीएच रिचार्ज कर दीजिएगा। Paytm Postpaid को इस्तेमाल करना पड़ेगा, जब भी इस्तेमाल करके रिचार्ज कर दीजिएगा आपको 5000 पेटीएम फास्ट पॉइंट पहले ट्रांजैक्शन के लिए मिल जाएगा। और ना कीजिएगा तो भी चल जाएगा, क्योंकि आपको ये एक बार 5000 पॉइंट मिल गया तो पचास रुपए का स्क्रैच कार्ड इजीली मिल जाएगा। देखिए ये जो वैलिडिटी दिया गया है 15 जुलाई तक ये वैलिडिटी दिया गया है, एक बार देख लीजिएगा। देखिए pay using Paytm postpaid five times before पंद्रह जुलाई फिफ्टीन सेवन ट्वेंटी वन, ठीक है। तो ये वाला ऑफर जरूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि मैक्सिमम आपको फायदा होगा सौ रुपए का। पेटीएम फास्ट पॉइंट बहुत सारे लोगों के हैं, तो क्या होगा आपको, क्या होता है इधर देखिए मेरे पे नाउ जब भी करेंगे Paytm Postpaid के ऊपर आ जाएंगे और इधर से क्या होता है एक बार और बैक करते, जब भी बैक करेंगे, बैक नहीं करते, पेटीएम फास्ट पॉइंट के ऊपर आपको भेज दिया जाएगा, ठीक है। उधर मेरे पंद्रह सौ रुपये का लिमिट है, ठीक है, पंद्रह सौ रुपये का लिमिट है और पंद्रह सौ रुपये इस महीने को इस्तेमाल करने के बाद आपको क्या होगा, आपको जो दूसरा महीना होगा सात तारीख से पहले उसको लौटा देना है। सात तारीख से बाद में लौटाएंगे तो आपको कुछ चार्जेस देना पड़ता है, वो भी दिखा देते हैं, आ जाइए। ऊपर आपको इस प्रकार के एक बैनर भी दिखेगा, Paytm postpaid spend any time anywhere next month आपको पेमेंट करना है, ठीक है। तो इसके ऊपर जब भी टैप करेंगे आपको पेटीएम फास्ट पॉइंट पे ले जाया जाएगा। और देखिए इधर जब भी आप पासबुक के ऊपर जाएंगे इधर आपको बताया जाएगा मेरा जो लिमिट है पंद्रह सौ रुपये का लिमिट है, ठीक है। तो अभी वापस आते हैं और आपको दिखा देते हैं चार्जेस क्या है, चार्जेस कितना रुपए लगता है आप लेट फी देंगे तो, ठीक है। तो चलिए दिखाते हैं।
ये देखिए Paytm Postpaid के ऊपर आ जाने के बाद फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन के ऊपर आ जाना है Paytm Postpaid, और इधर देखिए चार्जेस एंड फीस आपको मिल जाता है। तो इसके ऊपर जब भी टैप करेंगे आपको बताया जाएगा आप अगर सौ रुपये लेंगे या देखिए आपको जीरो रुपये फ़ी देना पड़ेगा, लेट फी होगा तो ही देना पड़ेगा, ठीक है, पर मंथ। और देखिए एक सौ जीरो फी होगा, लेट फी कुछ भी नहीं है, सौ रुपये अप टू सौ रुपये तक कुछ भी लेट फी नहीं है, ठीक है, पर मंथ एक महीने के लिए। और देखिए एक सौ एक रुपये से लेकर आपको ढाई सौ रुपये का लेट फी कितना देना पड़ता है, देखिए दस रुपये। और दो सौ इक्यावन से लेकर पाँच सौ रुपये के लिए लेट फी आपको कितना देना पड़ता है, पच्चीस रुपये। ऊपर देखिए पहले पढ़ लेते, देयर इज नो इंटरेस्ट, आपको कुछ भी इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा। No processing fee, a nominal convenience fee is applicable on monthly spend, late fee is charge only when you are not able to clear dues by the due date currently which is seventh every month. तो सात तारीख एवरी मंथ को आपको इससे पहले ही चुका देना चाहिए, तो जब भी चुकाएंगे आपको कुछ भी नहीं देना पड़ेगा। और देखिए no interest no processing fee, कुछ भी इंटरेस्ट नहीं है, कुछ भी प्रोसेसिंग फी नहीं है। तो एक सौ अट्ठानबे या उससे ऊपर का रिचार्ज कर लीजिएगा तो आपको पाँच हज़ार पेटीएम फास्ट पॉइंट मिल जाएगा, पचास रुपये पे कन्वर्ट कर पाएंगे। वो पिछले वीडियो पे आपको बता चुके हैं, जाके एक बार जरूर देख लीजिएगा। Thank you for watching this video, मिलते हैं अगले वीडियो के ऊपर। Thank you.